नमस्ते, मैं ujjwala महाराष्ट्र पूना से। अभी February महीना चल रहा है और नर्सरी में भर भर के फूल लगे हुए पौधे हमें नज़र आ रहे हैं और हम कंफ्यूज है कि कौन से पौधे खरीद ले और कौन से नहीं, क्योंकि जो भी विंटर फ्लावरिंग plant होते हैं वो भी इन दिनों में आखिरी समय पर उनके फ्लावर प्रोड्यूस कर रहे होते हैं और उन्हीं के वजह से पूरी नर्सरी में भरे भरे फूल लगे हुए पौधे हमें दिखते हैं। तो इस वीडियो में हम कौन से पौधे हमें February March में नहीं लेने हैं इसके बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि अगर वो पौधे हमने ले लिए तो कुछ ही दिनों में वो ख़राब होने वाले हैं और हमारे पैसे भी बर्बाद हो जाएंगे और हमें बहुत बुरा लगेगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिएगा। बहुत सारे वीडियो चैनल पर अवेलेबल है और बहुत ही उपयुक्त जानकारी आपको मिलने वाली है, तो सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहला पौधा है हमारा पिटूनिया का पौधा। बहुत भर भर के फूल इसमें अभी आपको दिख रहे होंगे, लेकिन ये फूल हमें नहीं लेने हैं, ये plant हम अभी नहीं लेंगे, ये बहुत जल्दी ख़राब होने वाले हैं। डायंथस के भी बहुत प्यारे से छोटे-छोटे फूल होते हैं, बहुत सारे रंगों में ये अवेलेबल होते हैं और मल्टी पेटल, सिंगल पेटल जैसे फूल हमें दिखते हैं। तो ये पौधे भी सर्दियों के फूल देने वाले पौधे हैं। अगर इन्हें हम पहले से ही लगाए हुए हैं गार्डन में तो ये गर्मियों में चल सकते हैं, लेकिन अभी लगाएंगे तो ये नहीं चलते हैं। वर्बीना की कोई भी वैरायटी हमें इस February March में नहीं लेनी है, ये भी आगे चल के ख़राब होने वाली है। ये एस्टर के पौधे हैं और एस्टर के पौधे भी सर्दियों में फूल देने वाले पौधे होते हैं, इन्हें भी हमें अभी नहीं लेना है। ये डॉग फ्लावर है या फिर पैंसी भी जिसे कहा जाता है, इन फूलों के पौधों को भी हमें नहीं लेना है। ये जो पीले वाले गेंदे के फूल होते हैं वैसे plant हमें अभी इन दिनों में नहीं लगाने हैं। ये लाल रंग पे जो आते हैं गेंदे के फूल, उन plant को हमें ले लेना है। ये फूल बहुत ही प्यारे छोटे-छोटे होते हैं और यही समर में हमें अच्छे से फूल देते हैं। पॉन्सेथिया के ये जो कलरफुल पत्ते वाले पौधे होते हैं बहुत खूबसूरत दिखते हैं, लेकिन इनका भी अब सीज़न ख़त्म होने को है। अगर ये हमने अभी हमारे गार्डन में लगाएंगे तो ये बहुत जल्द ख़राब होने वाले हैं, तो इन्हें हमें नहीं खरीदना है। यह है कलांचू और कलांचू की देसी हाइब्रिड दोनों वैरायटी के फूल या फिर पौधे नर्सरी में अभी दिखते होंगे, लेकिन इनको हमें नहीं लेना है। आप इनकी कटिंग इन दिनों में लगा सकते हैं पत्तों से या फिर कटिंग से ये पौधे इन दिनों में हम तैयार कर सकते हैं, लेकिन फूलों के लिए ये पौधे हमें इन दिनों में नहीं खरीद लेने हैं, नहीं तो ये हमारे पैसे बर्बाद कर देंगे। ये है क्रिसेंथेमम और क्रिसेंथेमम की भी बहुत सारी वैरायटी नर्सरी में अभी होती है, इन्हें भी हमें नहीं लेना है।
सकुलेंट और कैक्टस की जो वैरायटी होती है उनमें से आप कैक्टस की कोई भी वैरायटी इन दिनों में ले सकते हैं। February March में अगर आप सकुलेंट के साथ कोई भी एक्सपेरिमेंट करेंगे तो सकुलेंट ख़राब होने वाले हैं, इसलिए सकुलेंट के कोई भी पौधे आप इस February March में नहीं लेंगे। कैक्टस की आप कोई भी वैरायटी ले सकते हैं, इनको बहुत ही कम पानी देना पड़ता है और बहुत कम पानी में ही ये सर्वाइव करते रहते हैं। गर्मियों का सीज़न इनका ग्रोइंग सीज़न होता है, तो गर्मियों के दिनों में आप कैक्टस ज़रूर लीजिएगा, लेकिन सकुलेंट को avoid कीजिएगा। ये है एशियाटिक लिली के plant, अभी इसमें बहुत सारे फूल आते हैं। रेनिकुलस के plant में भी बहुत सारे फूल खिले होंगे, लेकिन ये बल्ब हमें सेव करने के लिए अगर आप चाहते हैं तो ये पौधे ले सकते हैं, लेकिन इनमें अभी फूल नहीं आएंगे। आप इनके बल्ब अगले साल के लिए सेव करने के लिए ये plant ज़रूर ले सकते हैं। ये है फ्लेम, और फ्लेम plant की जो बेल होती है, अगर आपके पास जगह नहीं है तो आप इसे भी मत लीजिएगा। जेरेनियम के पौधे भी बहुत काफ़ी खूबसूरत होते हैं, फूल तो खूबसूरत होते ही है, पत्ते भी बहुत सुंदर होते हैं, लेकिन ये जेरेनियम के मैच्योर plant आपको ले लेने हैं। अगर अभी आपने नए पौधे खरीदे तो ये ज़रूर से ज़रूर ख़राब होने वाले हैं। अगर आप गुलाब लगाना चाहते हैं और आपको कॉन्फिडेंस है गुलाब रिपोर्ट करने का गर्मियों के दिनों में, तो ही आप इसे ले सकते हैं, या फिर आप बारिश के दिनों में गुलाब की खरीदी कर सकते हैं और उनको ज़मीन में या फिर गमले में लगा सकते हैं। बहुत सारे परमानेंट वाले फूलों के पौधे होते हैं जो आप इन दिनों में ख़रीद के अपने घर पर लगा सकते हैं। इसके बारे में मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो आप वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। नमस्ते।